हे गाईज वेलकम बैक टू मैं चेनल गाईज मैं फिर से घुमते घुमते एक अंजान जगा में पहुंच चुका हूँ मैं अपने घर से यानि की बारहाती होसिंग कलोनी नियार फास्ट मार्क स्कूल के सामने से निकला था घर से होते हुए चिरोंदी की और आया था रांची में एक जगा है चिरोंदी तो आप लोग कैसे हैं उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत ही आच्छे होंगे और फूल इंज़ोई कर रहांगा अपनी लाइफ में तो जब मैं घर से निकला था तो सोचा था कुछ अच्छी पता नहीं है तो मैं रांची के चिरोंदी से होकर इस जगा पर पहुंचा हूँ ये आप लोग देख सकते हैं नजान जगा है ये अनजान जगा के बारे में बिलुकूल भी नहीं पता मैं तो चीरोंदी से होते होते इस जगा पर पहुंच चुका हूँ तो ये आप लोग सारा नजारा देख पा रहे होंगे मैं इस साइट का भी नजारा आप लोग दिखा देता हूँ काफी खुबसूरत नजारा है ये आप लोग देख सकते हैं इस साइट का नजारा कितना खुबसूरत लग रहा है, आप लोग देखी सकते हैं, तो जैसे भी हो मैं यहां पर पहुंच गया, अंजाने में ही सही, लेकिन बहुत ही अच्छा जगा पहुंच गया, आप लोग देख सकते हैं इतना खुबसूरत नजारा, प्रकृति की जो ख जाएंगे और आप लोगों को सारा नजारा दिखाएंगे, यह आप लोग देख सकते हैं, सारा खुबसूरत नजारा, थोड़ी दिर में हम आगे की ओर जाएंगे और आप लोगों को सारा नजारा दिखाएंगे, यह देखिए दोस्तों, यह आप लोग देख सकते हैं, मैं यह एलाका। बहुत याद्बूत और खुब्सूरत ना जा रहा है। यही है राची जारकाण जारकाण की खुब्सूरती, कहीं भी जाओ आप लोगों को खुब्सूरत जगा देखने को मिली जाएगी। यह मैं घुमा करके दिखा दता हूँ I hope आप लोग पहोंगे इस ब्लॉग को Enjoy कीजे इस ब्लॉग को और कमेंट में मुझे जरूर बताइएगा कि आप लोगों को यह ब्लॉग कैसा लगा बस आप लोग पूरा वाच कीजेगा इस ब्लॉग को आधा मत रखिएगा फूल वाच कीजेगा इस ब्लॉग को and enjoy कीजेगा और ब्लॉग पसंद आये तो क्या करना है Like ब्लॉग पसंद आये तो मेरे वीडियो को Like कर दीजेगा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजेगा और मेरे वीडियो को भी Share कर दीजेगा और साथी साथ बेल आइकोन को दबाना मत भूलिएगा बेल आइकोन को दबाना बहुत ही जरूरी है क्योंकि आने बाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को तुरंत जल्द से जल्द मिल जाएगी तो वीडियो के साथ बने रहिए और enjoy कीजेगी ये है नजार में थोड़ा असमान की और दिखाता है आप लोगों को थोड़ी बहुत बादल आप लोगों को दिखाई दे रहे होगी क्योंकि अभी दो तिन दिन या चार दिन तक मौसम थोड़ा खराब रह सकता है बारिस भी हो सकती थोड़ी बहुत ये प्रीडिक्सन है ये बताया गया है न्यूज में रांची जारखन का मौसम में भी तीन-चार दिन तक खराब रह सकता है मैं आप लोगों को नजारा दिखाता हूं कि आप लोग बादल देख सकता है ये पीछे का नजारा तो देखी लिया आप लोगों ने और भी मैं नजारा दिखाता हूं ये देखिए खुबसूरती जारखन की खुबसूरती देखिए देखिए जादा देर ना करते हुए हम आगी के वर चलते हैं और आप लोगों को नजारा दिखाते हैं कर दो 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 झाल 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 तो इसी के साथ दोस्तों हम आपने ब्लॉग की समाप्ति करेंगे तो आप लोग जरूर बताईएगा मुझे की आप लोगों को ये ब्लॉग कैसा लगा कमेंड में जाकर अपना कमेंड जरूर लिखिएगा भूलना नहीं है समझें जाकर चल्दी जल्दी कमेंड करिये तो दोस्तों इस खुपस्रत नजारे के साथ आप लोगों को अलवीदा करता हूँ आई होप आप लोगों को ब्लॉग बहुत ही पसंद आया होगा मुझे पता है आप लोगों को ब्लॉग बहुत ही ज्यादा पसंद आया है तो अगर आप लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर देना मेरे चैनल को ताकि आप लोगों को एसे ही खुबसरत वीडियो मिल सके मेरे चैनल के द्वारा समझे क्या तो जल्दी से सब्सक्राइब मारो यारो तक यह खुबसरत में जा रहा देख लो लास्ट लास्ट में कितना खुबसरत में जा रहा है देख सकते हो कि देखते जाओ लास्ट लास्ट में काफी खुबसरत है यह आसमान